News 18 इंडिया हेमन सोरेन जारखंड के पूर्व मुख्य मंत्री और जमीन घोटाले को ले करके उनकी गिरफतारी होती है। इसके आधार पर E.D. को पांच दिन की रिमांज मिली है, आज से रिमांज शुरू हो रही है। जारखंड के मुख्य मंत्री बन चुके हैं और विश्वसनी है हेमन सोरेन के। हेमन सोरेन जो शिबू सोरेन की विरासत को आगे बढ़ा रहे थे और जो जारखंड का इतिहास रहा है कि कि पांच साल का कारिकाल पूरा नहीं किया, वही हेमन सोरेन के साथ भी आदिवासी नेताने कारिकाल पूरा नहीं किया था, उसके बाद ये पूरा घटना करम होता है। चंडरो मोहन, कितने बजे मेडिकल होगा और कितने बजे से हेमन सोरेन से पूष्टाच होगी क्योंकि आज से रिमांड शुरू होगी। उसके बाद फिर से जो जानकारी मिल रही हो, उसके मताबिक एडी के अधिकारी कोर्ट से एक सब्ताह का और इमांड मांग सकते हैं। जहां उनसे तकरिवन 6 गंटे तक पूष्टाच होई थी और कई ऐसे सवाल थे जिसका जबाब वो हाँ या ना में या फिर नहीं जानते हैं। और कई ऐसे सवाल थे जिसके पूछे जाने के बाद हैमन सोरें जहला भी गये थे तो ऐसे में एडी के अधिकारियों ने बताया कि जब वो ठीक से जबाब नहीं दे पार हैं ऐसे आलम में उनको गिरफ्तार करना पड़ेगा और तब हैमन सोरें की गिरफ्तारी होई थी। झाँ झाँ